Hello everyone, welcome to my YouTube channel. हिमाचल प्रदेश में सरकार बदलने के बाद एक महीने के बाद जो है वो कैबिनेट का गठन हुआ और कैबिनेट का गठन होने के बाद सबको इंतज़ार था कि फर्स्ट कैबिनेट की मीटिंग कब होगी। तो आज जो है वो फर्स्ट कैबिनेट की जो मीटिंग की जो डेट है वो अनाउंस हो चुकी है। तेरह जनवरी को फर्स्ट कैबिनेट मीटिंग होने वाली है, बारह बजे ये शुरू होगी। तो यहाँ पे जो करंट जो हिमाचल प्रदेश में सरकार है उन्होंने दस वादे करे थे, तो उनमें जो तीन मेन जो गारंटीज़ दी थी जिन पे कि इस फर्स्ट कैबिनेट मीटिंग में बात हो सकती है, वो है ओपीएस, रोज़गार और सभी महिलाओं को 18 साल से लेकर 60 साल के बीच में महीने के 1500 रुपये दिए जाएंगे। तो हम यहाँ पे बात करने वाले हैं रोज़गार पे। तो अगर हम रोज़गार की बात करें तो लगभग साढ़े आठ लाख जो है वो जो आपकी एम्प्लॉयमेंट ऑफिस रहता है वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाई गई है, अनएम्प्लॉयड इतने लोग हैं और लगभग ये आंकड़ा 12 से 14 लाख के बीच में है अगर हम टोटल बात करें। सरकारी विभागों में अगर हम वैकेंसीज़ की बात करें तो लगभग 60 से पैंसठ हज़ार के बीच में वेकेंट पड़ी हुई हैं पोस्टें सरकारी जितने भी डिपार्टमेंट हैं हिमाचल प्रदेश में। और इनको भरने के लिए जो पिछली सरकार थी उसने मतलब लास्ट के दो तीन सालों में कुछ भी वैकेंसीज़ को नहीं भरा है। मतलब जो निकलती थी सिर्फ नाम की वैकेंसीज़ निकली, तोड़ तोड़ के वैकेंसीज़ निकली, केसेस हुए, घोटाले हुए, स्कैम हुए, रिज़ल्ट नहीं आए, बहुत कुछ हुआ है जिन पे अभी हम इस वीडियो में तो अब बात नहीं करेंगे। एक नई शुरुआत अब हुई है, अब देखते हैं कि क्या आगे होता है। तो जो कांग्रेस की सरकार हिमाचल प्रदेश में है तो पाँच सालों में पाँच लाख रोज़गार देने की बात कही गई थी। पाँच लाख की ये मतलब रोज़गार में सिर्फ ये नहीं बोल सकते आपकी सरकारी, कुछ लोगों के ये कहना होता है कि पाँच लाख सरकारी किस तरह से वो देंगे, तो ऐसा नहीं है, सिर्फ सरकारी की यहाँ पे बात नहीं गई कही गई थी। मेरे हिसाब से तो उन्होंने सिर्फ इतना लिखा था कि पाँच लाख रोज़गार दिए जाएंगे। और अभी आपने रिसेंटली एक स्टेटमेंट देखी होगी तो उसमें कहा गया था कि पाँच लाख सरकारी व गैर सरकारी, मतलब कि हो सकता है कि आउटसोर्स पे या कहीं प्राइवेट में कुछ रूल्स लेके आए, जैसे कि आप देख सकते हो कि कितने सारे प्रोजेक्ट हिमाचल प्रदेश में स्टार्ट होते हैं, लेकिन वहाँ पे मतलब सरकार ने कभी इतना नहीं सोचा कि हम रोज़गार को किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। तो हो सकता है कि फ्यूचर में आपको कुछ इस तरह की पॉलिसी दिखे हिमाचल प्रदेश में जो भी काम होते हैं, जो भी बड़े प्रोजेक्ट होते हैं, वहाँ पे हिमाचल से जो भी लोग हैं उनको मतलब प्रायोरिटी दी जाए, वहाँ पे कुछ ऐसा रूल बने। बाकी उसके बाद ये जो वादा है वो पाँच सालों के लिए किया गया, तो हर एक साल एक लाख रोज़गार देना होगा। मेरा मानना तो यही है कि अगर एक लाख के बजाय पचास हज़ार भी अगर दे देते हो, उसमें सरकारी अगर एक साल में दस से पंद्रह हज़ार वैकेंसीज भी निकल जाती हैं तो बहुत बड़ी ये बात होगी। और उस एक साल में ही उनकी प्रोसेस अगर कंप्लीट हो जाएगी तो और भी अच्छा होगा। बहुत सी चीज़ों पे भी बात करना बाकी है, लेकिन धीरे धीरे शायद हो सकता है कि उनमें भी इम्प्रूवमेंट होगी।
हम तो यही चाहते हैं कि इम्प्रूवमेंट हो जाए धीरे धीरे नहीं, फास्टली भी इसको आप कर सकते हो। लेकिन अब मतलब जो भी कैंडिडेट हैं हिमाचल प्रदेश में जो भी तैयारी करने की सोच रहे हैं, तो अगर आपको किसी भी स्टेज पे कोई भी रिक्रूटिंग एजेंसी जो भी एग्ज़ाम करवाती है आपको गलत लगता है तो उसके ऊपर बात करिए और आप जो कर सकते हो वो करिए। धीरे धीरे मैं आपको बहुत सारी ऐसी वीडियो अब फ्यूचर में देखने को मिलेगी जहाँ पे हम बात करेंगे कोई आर एन पी रूल्स में कमी है या आपको लगता है आप मुझे सजेस्ट कर सकते हो, आपके पास अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन है। मैं देखता हूँ कमेंट में आप अच्छे अच्छे कमेंट भी शेयर करते हो, इन्फॉर्मेशन शेयर करते हो, टेलीग्राम पे मैसेज करते हो, तो आप ये चीज़ें मुझे बता सकते हो ताकि मैं इन चीज़ों को आगे रखूँ, क्योंकि यहाँ से एक एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है जहाँ से बहुत सारे लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुँचती है। हो सकता है आपके पास क्वालिटी इन्फॉर्मेशन हो। तो कुछ इस तरह से अब देखते हैं कि रोज़गार क्या यहाँ पे सिस्टम बनता है, किस तरह के वादे को पूरा किया जाता है या नहीं करा जाता है, या पुराना जो इतिहास रहा है कि सिर्फ वादे करो उनको निभाओ नहीं, वैसा ही यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। तो परसों अब मैं आपको मिलूंगा रोज़गार मतलब जी कैबिनेट की मीटिंग के बाद कि क्या रोज़गार पे बात हुई, किस तरह से सिस्टम बना हुआ है, तो उसके ऊपर हम तभी बात करेंगे। अब सिर्फ उम्मीद करेंगे कि रोज़गार के ऊपर बात हो, जल्दी से जल्दी एच पी एस एस सी पे डिसीज़न हो और फिर जो भी रिज़ल्ट अटके हुए हैं, जो भी प्रोसेस अटकी हुई है, नई वैकेंसीज़ का सबको वेट है, वो जल्दी से जल्दी हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।